नमस्कार। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डीबीएमएस। आज हम शुरू करेंगे कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की कुछ डेफिनेशंस, कुछ कंसेप्ट, डेटा इंफॉर्मेशन क्या है, उसके बाद में नीड देखेंगे इंफॉर्मेशन की और फिर computer का एक architecture देखेंगे। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्या है कि इंफॉर्मेशन यानी क्या और टेक्नोलॉजी यानी क्या। सबसे पहले इंफॉर्मेशन यानी क्या कि हमारे पास में जो भी डेटा है, माहिती है, उस माहिती को हम अगर computer में स्टोर कर रहे हैं और उस पर प्रोसीजर करके अच्छी इन्फॉर्मेशन और बना रहे हैं तो that is information and technology. Technology यानी क्या है, तंत्र है। जैसे कि हमारे पास में computer है तो हम computer को इंस्ट्रक्शंस दे के उससे अच्छे से अच्छा आउटपुट ले रहे हैं, that is technology. जैसे कि हमको एक लेटर बनाना है तो computer के वर्ड ओपन करा, वर्ड में एक डेटा लिखा और उस डेटा को प्रिंट कर दिया अच्छे से लेटर बना के, एप्लीकेशन लेटर बना के, तो वो हो गया इंफॉर्मेशन। और जो computer था वो है टेक्नोलॉजी। तो जो डेटा हमारे पास है वो डेटा हम किसी मशीन को दे के या फिर computer को दे दे के उससे अच्छा एक आउटपुट निकाल रहे हैं। जो आउटपुट निकालने की प्रोसीजर है और जहाँ से हम आउटपुट निकाल रहे हैं वो टेक्नोलॉजी है और उस प्रोसीजर को बोलेंगे इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी। इसकी अगर डेफिनेशन की जाए तो क्या होती है, information technology encompasses all the technologies that use in the order to create, collect, process, protect and store the information. जिसमें इंफॉर्मेशन क्या होती है, क्रिएट होती है, कलेक्ट होती है, प्रोसेस होती है, प्रोटेक्ट होती है यानी सुरक्षित होती है और स्टोर्ड रखी जाती है। ये सब अगर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर यानी computer के द्वारा होता है तो इसे बोलते हैं इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी। दूसरी एक डेफिनेशन है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की कि this concept, information technology concept involve the transfer and use of all kinds of information. जो इंफॉर्मेशन है, जो माहिती है, जो डेटा है, उसके उससे बारे में जो भी कम्युनिकेशन है या फिर ऑल जो कंसेप्ट जो है उसमें इन्वॉल्व होते हैं, यूज़ होते हैं, इंफॉर्मेशन के बारे में जो भी प्रोसीजर्स है वो यूज़ होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं, ये सभी प्रोसीजर्स को हम बोलेंगे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। जैसे कि आपको मालूम है कि आज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हर जगह पे है, बैंक में है, आपके घरों में। आज जो मेरा लेक्चर आप जो सुन रहे हैं आज, वो भी किस द्वारा हो रहा है, वो भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा हो रहा है। What is it means? It means information technology play a very vital role in our day to day life today. आज हमारे डे टू डे लाइफ में भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक अन्य अन्य साधारण महत्व है। बैंकिंग में हो, गवर्नेंस में, इंश्योरेंस में हो, बिजनेस में हो, किसी भी क्षेत्र में हो, आज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आ गई है। जो भी आपके पास में डेटा इंफॉर्मेशन है उसको कंप्यूटराइज करके अच्छे से अच्छा आउटपुट निकालने की जो कला है या फिर जो टेक्निक है, that is none other than the information technology. अब इसके लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए बहुत सारे जो एंटिटीज़ है वो इम्पोर्टेंट है। जैसे कि अगर आप ग्यारहवीं में पढ़ रहे हैं तो आपके लिए बुक्स है, तो बुक्स आप पढ़ के ग्यारहवीं पास हो रहे हैं, नहीं तो आप ग्यारहवीं में एडमिशन लिया ग्यारहवीं पास हो गए, ऐसे तो नहीं हो सकता। तो जैसे ही आपको बुक्स की ज़रूरत है, आपको ग्यारहवीं के ज्ञान की ज़रूरत है, नॉलेज की ज़रूरत है, वैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को डेटा की ज़रूरत है। अगर डेटा है तो हम उस पर प्रोसीजर करेंगे, अगर डेटा नहीं है तो क्या करेंगे। तो डेटा ये क्या है, एक बेसिक कंसेप्ट है। Data means raw of facts, raw facts actually body of facts, यानी बहुत सारी जो कच्ची इन्फॉर्मेशन, कच्ची माहिती है जो हम computer को देते हैं और उससे क्या करते हैं, हम उससे प्रोसीजर करके एक अच्छा से अच्छा डेटा बना, इन्फॉर्मेशन बनाते हैं। आप अच्छी तरह से समझ लो डेटा क्या है, तो डेटा है रॉ इन्फॉर्मेशन। रॉ मतलब कच्ची माहिती जो डेटा है, और उस पर प्रोसीजर होने के बाद में वो क्या बन जाता है, वो राइप इन्फॉर्मेशन बन जाती है, इन्फॉर्मेशन बन जाती है। So data process information, data होता है उस पर हम प्रोसेस करते हैं इन्फॉर्मेशन। जैसे कि हमारे पास गेहूँ होता है वो डेटा है, उसको हम मशीन में डालते हैं, चक्की में डालते हैं, फिर उसका आटा बनता है। आटा हमारे लिए इन्फॉर्मेशन है। तो डेटा क्या है फिर, डेटा गेहूँ है, मशीन क्या है, computer है, और इन्फॉर्मेशन क्या है, तो आटा है। तो हम कोई भी कच्ची जो इन्फॉर्मेशन रहती है, डेटा रहता है, वो हम computer को देते हैं, computer उस पर प्रोसेस करता है और फिर इन्फॉर्मेशन तैयार हो जाती है। तो डेटा प्रोसेसिंग और इन्फॉर्मेशन, ये थ्री स्टेज आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, डेटा, प्रोसेसिंग और इन्फॉर्मेशन। डेटा यानी क्या होता है कि डेटा बॉडी ऑफ फैक्ट्स होता है, फैक्ट्स होते हैं जो हमारे पास में रहते हैं, थोड़ी मात्रा में या फिर ज़्यादा मात्रा में रहते हैं। हम उसको क्या करते हैं, फिर पास करते हैं computer को, computer उस पर प्रोसेस करता है और उससे इन्फॉर्मेशन बनती है। तो इजी शब्दों में कहा जाए तो डेटा क्या है, डेटा रॉ फैक्ट्स है। रॉ फैक्ट्स मतलब कच्ची कच्ची बातें हैं। फिर उसको computer में देने के बाद में उसकी प्रोसेस होती है और फिर इन्फॉर्मेशन बन जाती है। तो इन्फॉर्मेशन क्या है, पक्की माहिती है अब वो जो डेटा से बनी है इन्फॉर्मेशन। तो डेटा स्मॉल चाइल्ड पार्ट है इन्फॉर्मेशन का, और इन्फॉर्मेशन एक क्या है, इन्फॉर्मेशन एक पक्का रूप है डेटा का। फिर है नीड ऑफ इंफॉर्मेशन। अभी इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत क्या है, यहाँ पे तो इन्फॉर्मेशन की छोटी सी ज़रूरत भी है, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि अगर हम किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में डेटा पर प्रोसेस करके इन्फॉर्मेशन कर रहे हैं, एक आधे ऑर्गेनाइजेशन में, कंपनी में, बिजनेस में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में हम डेटा से इंफॉर्मेशन बना रहे हैं, तो इंफॉर्मेशन का अन्य साधारण महत्व है, बहुत ज़्यादा रोल है। तो हमें पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन से ज्ञान हो जाता है, नॉलेज आ जाता है कि इस इंस्टीट्यूशन में कितने बच्चे पढ़ते हैं, कितने बच्चे लास्ट ईयर में पढ़े थे, कितने पास हुए थे, कितना रिजल्ट, कितने परसेंट रिजल्ट था। एक आधे कंपनी के लिए क्या है, तो कंपनी का लास्ट ईयर का सेल कितना था, प्रॉफिट कितना था, लॉस कितना था। एक आधे छोटे से ऑफिस के लिए क्या है तो ऑफिस का खर्चा कितना है, कितने लोग आके गए, कितने लोग गए, ऑफिस का भाड़ा कितना है। तो हर जो ऑर्गेनाइजेशन है, इंस्टीट्यूशन है, इससे हिसाब से इंफॉर्मेशन का जो महत्व है वो बढ़ता जाता है या फिर इंफॉर्मेशन इतनी इंपॉर्टेंट होती जाती है। Information is required to take the short term and long term decision. तो उससे हमारा एक आधा बिजनेस है, बिजनेस में हम बोल सकते हैं कि भाई लास्ट ईयर हमारा जो प्रॉफिट था वो दो करोड़ का था, जो हमें पाँच करोड़ का होना चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं, फिर हमारे कंपनी में हम और कुछ कैपिटल्स बढ़ा सकते हैं या फिर और योगदान बढ़ा सकते हैं, पैसा ला सकते हैं, बैंक्स लोन करके हमारे प्रोडक्ट्स बढ़ा सकते हैं, एडवर्टीजमेंट बढ़ा सकते हैं, हमारे मार्केटिंग बढ़ा सकते हैं। तो it is only possible through the information. ये कैसे पॉसिबल हुआ कि हमारे पास में इंफॉर्मेशन थी कि लास्ट ईयर में हमारा एचआर डिपार्टमेंट में ये ये था, एडवर्टाइजमेंट में ये ये था, हमारे इतने इतने प्रोडक्ट थे, इतने इतने प्रोडक्ट बिके थे, इतना परसेंटेज हमको प्रॉफिट हुआ था, उसको हमें बढ़ाना है। ये इन्फॉर्मेशन थी, वो इन्फॉर्मेशन से हमने क्या किया, डिसीजन लिया कि this year we want to improve our profit और हमने वो बढ़ाया। That is the role of information. ये है इंफॉर्मेशन की नीड। आपको भी इंफॉर्मेशन की नीड है। आपको क्या है कि आप ग्यारहवीं में आपका बेस है, आईटी हो, अकाउंट्स हो, एसपी हो, ओसी हो, व्हाटएवर, तो आप बेस पक्का कर रहे हैं आपको, तो आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आप बढ़ा रहे हैं, जिससे क्या होगा, जिससे आप जब इंटरमीडिएट के सेकंड में यानी ट्वेल्थ में जाएंगे तो आपकी नॉलेज में बढ़ोतरी होगी, आपको अच्छे से लिखना, अच्छे से समझना, अच्छे से पढ़ना आएगा, आप आगे जा सकेंगे एक स्टेप के लिए। That is the role of the information in our life, in day to day life. अब मेरी, मेरे लिए क्या है, एक सामान्य आदमी के लिए क्या है, उसके लिए ये इन्फॉर्मेशन है कि भाई उसका महीने की उसकी आमदनी क्या है या साल की आमदनी क्या है, उसको कितना खर्चा करना है, कितना बचाना है, कितना उसकी फैमिली के लिए लगाना है, कितना उसके घर के लिए लगाना है। So what is this, this is an information. ये सभी इन्फॉर्मेशन है। इसकी वजह से क्या होता है, उसको उसकी डे टू डे लाइफ में डिसीजन लेने की पावर आ जाती है। तो इन्फॉर्मेशन हर दुनिया के हर एक आदमी, इंस्टीट्यूशन, ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है। अब जैसे ही इंफॉर्मेशन का पॉइंट होता है तो हमारे सामने और एक पॉइंट आ जाता है, वो है कि जिस टेक्नोलॉजी से हम डेटा से इंफॉर्मेशन कन्वर्ट कर रहे हैं, ले रहे हैं, वो टेक्नोलॉजी क्या है। तो वो टेक्नोलॉजी और कुछ नहीं है, वो है computer. और computer क्या है, तो computer एक मशीन है। मैं बहुत ही सीधे सीधे शब्दों में कहूँ तो computer is an machine which perform arithmetic and logical functions, जिसमें क्या होता है तो गणितीय, अर्थशास्त्रीय, तर्कशास्त्रीय प्रक्रिया जो है वो पूरी की जाती है और जिससे आउटपुट निकाला जाता है। जैसे कि गणितीय बोलेंगे तो हमारे बिजनेस में कितना पैसा है, कितना यूटिलाइज हुआ है, कितने प्रोडक्ट है, कितना सेल हुआ है, कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना नेट प्रॉफिट हुआ है, ये सबको निकाल के दे रहा है, computer निकाल के दे रहा है। हम उसको सिर्फ क्या कर रहे हैं, डेटा प्रोवाइड कर रहे हैं कि हमारा इतना सेल हुआ था, तो computer ने क्या करा, फटाफट सेल से प्रॉफिट निकाल दिया और आपको बता दिया कि भाई आपका ये साल का सेल था, सॉरी प्रॉफिट था दो करोड़ रुपए, तो हम समझ गए। तो ये सब कौन कर रहा है, ये सब computer कर रहा है। इसलिए computer इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में क्या है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए सबसे बड़ी अगर कोई एंटिटी है जो हमें इंफॉर्मेशन बना के दे रही है वो है computer, जो टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी। और ये computer, फिर आपको computer भी जानना होगा, तो computer क्या है, computer है कंप्यूटो नाम के लैटिन वर्ड से आया हुआ है। लैटिन वर्ड है कंप्यूटो, जिसका मतलब क्या होता है, जिसका मतलब होता है कैलकुलेट या फिर काउंट या फिर अर्थमेटिक ऑपरेशंस। और इसके लिए कुछ इनपुट्स देने पड़ते हैं और ये क्या करता है, कैलकुलेशन करता है computer. तो computer is an machine, ये है मशीन जो क्या करता है, जो कैलकुलेशन करता है, काउंट करता है, समअप करता है, जिसको हम इलेक्ट्रॉनिक मशीन भी बोलते हैं। यह है computer. Computer के बहुत सारे डेफिनेशंस है, व्याख्याएं है। जैसे मैं एक आधी आपको ये कर एक्सप्रेस कर देता हूँ कि computer is an machine which perform arithmetic and logical performance within a few time. दूसरी एक व्याख्या बोलेंगे computer is a set of hardware and softwares, it is the systems which take the instruction and give the output. तो उसकी बहुत सारी जो है computer के डेफिनेशन है, ईजी ईजी भी है। जैसे कि एक computer की ईजी डेफिनेशन क्या है कि computer क्या है, computer एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो गणितीय और तर्कशास्त्रीय प्रक्रिया कम समय में पूरी करती है। मैं इसको इंग्लिश में कहूँगा कि computer is an computer is electronic machine which perform arithmetic and logical operations within a few time. कम समय में गणितीय और तर्कशास्त्रीय प्रक्रिया पूर्ण करने वाली इलेक्ट्रॉनिक मशीन को हम computer बोलते हैं। Computer में, computer एक सिस्टम है, उसमें बहुत सारे जो है घटक होते हैं, उपघटक होते हैं, यानी एंटिटीज, सब एंटिटीज होते हैं। तो क्या क्या होते हैं फिर, a computer can process data, images, audios, videos and graphics. A computer performs five major operations. Computer के पांच मेजर ऑपरेशंस है। कौन से कौन से हैं? जो computer के हम एंटिटीज, सब एंटिटीज देखने जा रहे थे, उसके पहले computer के कुछ ऑपरेशंस देखेंगे। जैसे कि पहला है it accept the data and instruction by the way by way of input. Input के तौर पर computer क्या करता है, डेटा और इंस्ट्रक्शन एक्सेप्ट करता है यूजर्स से। जैसे कि मैं computer पे बैठा हूँ, आप computer के सामने अपने computer को इंस्ट्रक्शंस दिए है, तो ये इंस्ट्रक्शंस computer क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। ये पहला फंक्शन है उसका। दूसरा क्या है, वो स्टोर कर लेता है, उसमें खुद में स्टोर कर लेता है। तीसरा क्या है, उस पर प्रोसेस करता है। चौथा क्या है, उसका एक रिजल्ट तैयार करता है। और पांचवा क्या है, ये सब करते वक्त इस पर सब नियंत्रण रखता है, कंट्रोल करता है। ये पांच ऑपरेशन बहुत ही ईजी है। क्या करता है, take an input Then store, then process and give the output and control over all the systems, control over all the instructions. पहले क्या करता है, वो लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है, उसको स्टोर करके रखता है, फिर उस पर प्रोसीजर करता है, उसको आउटपुट बना के उस पर नियंत्रित, नियंत्रण रखता है। ये पांच जो है computer के मेन फंक्शन। computer का आर्किटेक्चर क्या है? तो computer जैसे ही कंसेप्ट हमारे मन में आती है तो हमारे सामने एक computer का चित्र खड़ा रहता है, जैसे कि एक मॉनिटर है, एक सीपीयू रहता है, फिर एक माउस, कीबोर्ड। ये जनरली चार पांच कंसेप्ट है हमारे सामने आ जाती है कि ऐसे computer होना चाहिए, और computer वैसे ही होता है। लेकिन computer का जो इंटरनल architecture है वो क्या है, वो ज़रा सा अलग होता है। computer की जो काम करने की तरह है, उसकी प्रोसेस करने की जो तरह है, उससे computer को हम ये करते हैं, डिफाइन करते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको पांच फंक्शंस computer के बताए थे कि भाई computer क्या करता है, इंस्ट्रक्शन एक्सेप्ट करता है, फिर उसको स्टोर करता है, फिर उस पर प्रोसेस करता है, फिर आउटपुट निकालता है और इस सब पे नियंत्रण रखता है। तो ये सब करने के लिए जो computer में डिवाइस लगे होते हैं, ये तो ऊपरी तौर से हमें दिखते हैं कि भाई मॉनिटर होता है, सीपीयू होता है, कीबोर्ड होता है, माउस होता है, बाजू में प्रिंटर भी रखा होता है। तो ये जो सब डिवाइसेस है, इसका एक पर्टिकुलर सीक्वेंस होता है। इस सीक्वेंस को computer की भाषा में architecture of computer कहते हैं। architecture of computer यानी computer का डिज़ाइन। तो computer काम कैसे करता है, इससे उसका डिज़ाइन होता है, इसको हम आर्किटेक्चर कहते हैं। Every computer system has the following components. जो मैंने बोला था कि एंटिटीज सब एंटिटीज है, वो ये है कि computer के लिए तीन जो ये है कंपोनेंट्स है वो बहुत बेसिक है। जैसे कि एक इनपुट है, एक है सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और एक है आउटपुट। एक इनपुट यूनिट क्या है फिर? इनपुट यूनिट मतलब क्या होता है कि जिसके द्वारा आप computer को इंस्ट्रक्शंस देते हैं, कमांड्स देते हैं, कुछ डेटा पहुंचाते हैं, उसको इनपुट यूनिट बोलेंगे। तो किसके द्वारा देते हैं फिर हम computer को किसके द्वारा हैंडल करते हैं? दो चीज़ें बहुत ही बेसिक है इसमें, एक तो कीबोर्ड है और एक है माउस। इसके अलावा भी बहुत सारे जो इनपुट डिवाइसेस हैं उसका हम यूज़ करते हैं, लेकिन बेसिक जो या फिर स्टैंडर्ड जो इनपुट डिवाइस है computer के वो क्या है, तो वो है कीबोर्ड और माउस है, जो बेसिक इनपुट डिवाइस है computer के। इसके अलावा भी हम क्या क्या यूज़ करते हैं, तो बहुत सारे इनपुट डिवाइसेस यूज़ करते हैं, जैसे कि हम एम आई सी आर यूज़ करते हैं, that is magnetic ink character recognition. आप अगर किसी मॉल में अगर जाते हो तो आप देखते हो वहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट आपने लिया तो उसके ऊपर एक स्कैनर जैसे एक लाइट डालते हैं वो। फिर बारकोड जो होता है आपके प्रोडक्ट पर का, वो बारकोड क्या करता है, ऑटोमेटिकली computer में चला जाता है और आपकी जो प्रोडक्ट की कीमत है उसको शो करने लगता है और फिर आपका बिल बनता है, प्रिंटेड बिल बनता है। तो ये क्या है फिर, इसको बारकोड सिस्टम बोलते हैं, जो स्कैन करके आपको बताता है कि आपके प्रोडक्ट की कीमत क्या है, कौन सी कंपनी का है और क्या ब्रांड है। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इनपुट डिवाइस के तौर पर computer में काम करती है। लेकिन बेसिक तौर पर computer को इंस्ट्रक्शंस देने के लिए दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है आज के ज़माने में, that is keyboard and mouse. फिर उसके बाद में क्या आता है, फिर आता है CPU, central processing unit. Computer का सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है सीपीयू, जिसमें क्या होता है, तो जिसमें पूरे computer की टेक्निक्स, टेक्नोलॉजीज, इंग्रेडिएंट्स सभी के सभी मौजूद होता है सीपीयू में। अगर सीपीयू नहीं है तो सीपीयू के बिना computer क्या है, कंप्लीट नहीं है। नहीं, एक आध बार हमने कीबोर्ड नहीं लगाया तो भी चल जाएगा, हम माउस से थोड़ा सा इंटरेक्शन कर सकते हैं। एक आध बार माउस नहीं लगाया तो भी चल जाएगा, हम कीबोर्ड से इंटरेक्शन कर सकते हैं। लेकिन अगर सीपीयू नहीं है तो आपके सामने जो मॉनिटर दिख रहा है वो फिर डेड है। CPU is the is one of the very important part of the computer. Computer का सबसे अगर महत्व का इंपॉर्टेंट पार्ट है तो वो सीपीयू है। तो सीपीयू में क्या होता है फिर, सीपीयू में बहुत सारे एंटिटीज़ होते हैं, सब एंटिटीज़ होती है। जैसे कि सीपीयू में क्या होता है, तो पहले होता है अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट, जिसको हम प्रोसेसर बोलते हैं। जो क्या करता है, इसका नाम ही देखो, arithmetic and logic unit. Arithmetic बोले तो मैथमेटिकल ऑपरेशंस के लिए और लॉजिक बोले तो लॉजिकल ऑपरेशंस के लिए, जिसको हम बहुत ही ईजी सोपे शब्दों में अगर कहें तो ये है प्रोसेसर, जो प्रोसेस करता है। कौन सी कौन सी प्रोसेस करता है? प्रोसेस तो दो ही होती है, एक तो अर्थमेटिकल होती है यानी मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं, या फिर लॉजिकल ऑपरेशंस होते हैं, जैसे कि डाउनलोडिंग है, अपलोडिंग है, कुछ डिसीजंस है, बहुत सारे जो लॉजिकल ऑपरेशंस है। और फिर अर्थमेटिकल क्या होते हैं, तो हमारा कोई स्टेटमेंट बनाना है, टैली में है, अकाउंटिंग बनाना है, कोई लेटर बनाना है, तो ये है अर्थमेटिकल ऑपरेशंस। तो the part of the CPU performs arithmetic operations, it does basic mathematical calculations like addition, subtraction, division, multiplication, and it can further even perform for logical operation like the comparison. इसके लिए फिर पहला और बहुत ही इंपॉर्टेंट है अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट। फिर सेकंड वन है कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट जो है वो computer में मदरबोर्ड नाम से पहचाना जाता है, मदरबोर्ड नाम से, जिसका क्या महत्व है, तो जो कंट्रोल यूनिट है वो क्या करता है, जो computer का सीपीयू का हिस्सा है वो क्या करता है कंट्रोल यूनिट, तो सभी जो हमने बोला था कि पांच फंक्शन है computer के, तो जो पहला फंक्शन था takes an input, input accept करता है, स्टोर करता है, प्रोसेस करता है, आउटपुट देता है और कंट्रोल करता है। देखो जो कंट्रोल करने वाला पांचवा फंक्शन था वो क्या करता था, ऊपर के चारों को कंट्रोल करता था। कंट्रोल यूनिट क्या करता है कि computer में जो भी प्रोसीजर हो रही है इन सब पे नियंत्रण रखने का काम कंट्रोल यूनिट करता है, जिसको हम एकदम सीधी भाषा में, सादी भाषा में मदरबोर्ड भी कहते हैं। कंप्यूटर का मदरबोर्ड आपने कभी सुना होगा कि मदरबोर्ड ख़राब हुआ है, मदरबोर्ड बदलना चाहते हैं, मदरबोर्ड ऐसा, मदरबोर्ड वैसा। मदरबोर्ड यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कंप्यूटर में। तो ये है second, that is control unit. Control over the all operations which is going on on the computer. Computer में जो भी ऑपरेशंस होते हैं उन सबको कंट्रोल करता है, उसे हम कंट्रोल यूनिट बोलते हैं। फिर उसके बाद में मेमोरी यूनिट। मेमोरी यूनिट क्या है? तो मेमोरीज है उसमें। मेमोरीज दो प्रकार की होते हैं, एक है प्राइमरी मेमोरी और एक है सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी जो होती है वो होती है कंप्यूटर की इंटरनल मेमोरी, जिसको हम मेन मेमोरी भी कहते हैं। कंप्यूटर की मेन मेमोरी जो होती है वो प्राइमरी मेमोरी होती है। मेमोरी यानी क्या? मेमोरी यानी स्मृति, स्टोरेज, कंप्यूटर का स्टोरेज है ये, जिसको हम आ, मैं आप जो सीधी भाषा में या फिर सिंपल भाषा में हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क बोलते हैं हम, हार्ड डिस्क या फिर रैम बोलते हैं। हमारे मोबाइल में भी रैम रहती है। तो रैम जो है वो प्राइमरी मेमोरी है कंप्यूटर की। और ये जो प्राइमरी मेमोरी है ये मेन मेमोरी होती है कंप्यूटर की। और ये जो मेन मेमोरी होती है कंप्यूटर की ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, जो कि कंप्यूटर की मेन मेमोरी या फिर प्राइमरी मेमोरी या फिर वाइटल मेमोरी होती है कंप्यूटर की, जो कि जिसको हम मेजर मेमोरी कहेंगे। इससे क्या होता है, कंप्यूटर में जो भी हम डेटा देते हैं, पास करते हैं, उसको कंप्यूटर होल्ड कर सकता है प्रोसीजर होने तक, इसीलिए उसको मेन मेमोरी बोलते हैं। जैसे कि आज मेरा लेक्चर में ऑनलाइन चल रहा है तो आप सुन रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, इसमें से सब आपको याद नहीं रहेगा, लेकिन जो भी रहेगा जो आप स्टोर करके ले रहे हो आपके मेन मेमोरी में रहे, मेन मेमोरी जो आपकी प्राइमरी मेमोरी है, आपका माइंड है। आप क्या कर रहे हैं फिर इसको कहीं लिख के ले रहे हैं तो वो है आपकी सेकेंडरी मेमोरी। फिर याद रखने के लिए आप लिख के ले रहे हैं, स्टोर कर रहे हैं, सेव कर रहे हैं, तो वो है आपकी सेकेंडरी मेमोरी। कंप्यूटर की मेमोरी की जो दो टाइप है, प्राइमरी मेमोरी, इसकी भी दो टाइप है, एक है तो रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, एक है ROM, read only memory. RAM क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या है कि थोड़ी समय के लिए अगर कोई मेमोरी हमें सपोर्ट कर रही है तो उसको हम रैम कहेंगे, थोड़े समय के लिए, यानी हमारा जो प्रोसीजर है वो पूरा होने तक, हमारा जो डेटा है उसको कन्वर्ट करने तक या फिर प्रोसीजर होने तक जो भी मेमोरी हमें सपोर्ट कर रही है उसको हम रैम बोलेंगे, that is random access memory. और जो मेमोरी हम सेव करके रखते हैं कंप्यूटर में और वो सालों साल हमें दिखाती है कि आपका डेटा सेव है, सेव है, सेव है, वो मेमोरी हम जिस, वो जो डेटा हम जिस मेमोरी में सेव करते हैं उसको हम रोम बोलते हैं, that is read only memory, जिसको हम सिर्फ पढ़ सकते हैं। और रैंडम एक्सेस मेमोरी जिस मेमोरी, जो मेमोरी थोड़ी देर के लिए है, ले-, लेकिन जो प्राइमरी मेमोरी है कंप्यूटर की बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम डेटे, डेटा को प्रोसेस करते हैं, डेटा पर प्रोसेस कर सकते हैं। It stand for random access memory. RAM is known as the read and write memory, जिसको हम रीड भी कर सकते हैं, राइट भी कर सकते हैं। It is generally referred as main memory of the computer, इसको हम मेन मेमोरी भी बोलते हैं। ये कंप्यूटर की टेम्पररी मेमोरी होती है। इसको हम अगर थोड़ी देर के बाद हमने कोई भी डेटा कंप्यूटर में लिया, काम किया और छोड़ दिया, उसको सेव नहीं किया तो चला जाता है, उड़ जाता है। इसीलिए उसको हम बोलेंगे कि ये टेम्पररी मेमोरी है। जैसे हमने उसको सेव किया वो डेटा को, तो वो सेकंड मेमोरी में चला जाएगा, वो चला जाएगा रोम में, अब रीड ओनली मेमोरी में। उसमें हम डेटा को क्या कर सकते हैं, रीड एंड राइट नहीं कर सकते, सिर्फ रीड कर सकते, इसलिए इसका नाम है रीड ओनली मेमोरी। फिर बोलेंगे सर वो जो हमारे कंप्यूटर में सेव रहते हैं उसको तो हम चेंज कर सकते हैं, आप बोल सकते हैं बिल्कुल चेंज कर सकते हैं, लेकिन जब भी हम उसको चेंज करने जाएंगे, जो आपका डेटा सेव करके रखा है रोम में, रीड ओनली मेमोरी में, हम उसको चेंज करने जाएंगे, ऑटोमेटिकली वो डेटा क्या होगा, रैंडम एक्सेस मेमोरी में चला जाएगा थोड़ी देर के लिए। फिर हम चेंज कर सकते हैं, फिर उसको सेव कर देंगे तो वो कहाँ चला जाएगा, रोम में चला जाएगा, रीड ओनली मेमोरी में। यानी इसके नाम के मुताबिक रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कंप्यूटर की मेन मेमोरी है, थोड़ी देर के लिए डेटा स्टोर करके रखती है, थोड़ी देर के लिए प्रोसेस होने तक। रोम यानी रीड ओनली मेमोरी बहुत समय के लिए आपके, आपको डेटा सपोर्ट करते हैं, that is read only memory. अभी सेकेंडरी मेमोरी क्या है, जो एक्सटर्नल मेमोरीज होती है उसको सेकेंडरी मेमोरी बोलते हैं। जैसे कि हार्ड डिस्क जो है वो कंप्यूटर की एक्सटर्नल मेमोरी है, हम उसको जोड़ सकते हैं कंप्यूटर से, उसको निकाल सकते हैं, वो एक्सटर्नल मेमोरी है। ऐसी बहुत सारी जो मेमोरीज है, जो एक्सटर्नल मेमोरीज है, उसको हम सेकेंडरी मेमोरी बोलते हैं। जैसे कि है हार्ड डिस्क है, मैग्नेटिक टेप्स है, जो अभी आउटडेटेड हो गए, लेकिन आपके सामने जो तीसरा ऑप्शन है वो पेन ड्राइव, वो मालूम है आपको, पेन ड्राइव और हार्ड डिस्क मालूम है, मैग्नेटिक टेप्स है, फ्लैश ड्राइव्स है, फ्लैश मेमोरीज है, ऑप्टिकल डिस्क है, सीडीज है, जैसे डीवीडीज है। अभी ये आउटडेटेड हो गई है, लेकिन ये जो है सेकेंडरी मेमोरी, जिसको हम क्या कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं, जिसको हम एक्सटर्नल मेमोरी भी बोलते हैं। तो हमने जो कंप्यूटर का ऑर्गेनाइजेशन है उसमें देखी थी कि पहला यूनिट होता है इनपुट यूनिट, जिसमें क्या होता है, कीबोर्ड होता है, माउस होता है, या फिर और M I C R, O C R, O M R, ऐसे डिवाइसेस होते हैं जो हमें कंप्यूटर से इंटरेक्शन करने में मदद करते हैं। कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने के लिए जो भी डिवाइस यूज़ करते हैं उसको इनपुट डिवाइसेस बोलते हैं। फिर सीपीयू आता है। सीपीयू में बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं, जैसे कि अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, जो प्रोसेसिंग यूनिट है कंप्यूटर का, जिसमें प्रोसेस होती है। अर्थमेटिक बोले तो गणितीय प्रोसेस होती है, लॉजिकल बोले तो लॉजिकल कंपैरिजन वाली प्रोसेस होती है, इससे भी ज़्यादा। और फिर कंट्रोल यूनिट यानी मदरबोर्ड है, कंप्यूटर पे कंट्रोल करने के लिए पूरे जो ऑपरेशन है उस पर कंट्रोल करने के लिए जो यूनिट होता है उसे कंट्रोल यूनिट बोलती है। फिर मेमोरी यूनिट आता है। मेमोरी यूनिट यानी computer का स्टोरिंग पॉइंट है। बहुत सालों के लिए computer में कोई भी बात हम स्टोर करके रख सकते, कोई भी डेटा स्टोर करके रख सकते, that is memory. Memory के दो प्रकार होते हैं, एक तो रैम होती है और एक तो रोम होती है। एक तो प्राइमरी होती है और तो सेकेंडरी होती है। प्राइमरी मेमोरी में क्या आता है तो रैम और रोम आता है। रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कम समय के लिए डेटा हम रीड एंड राइट मेमोरी, जिसको हम रीड भी कर सकते हैं, राइट भी, चेंजेस भी कर सकते हैं। लेकिन जो सेकंड मेमोरी होती है या फिर जो रोम होती है रीड ओनली मेमोरी, उसमें डेटा हम बहुत लॉन्ग टाइम के लिए सेव करके रख सकते हैं, लेकिन लेकिन उसमें सिर्फ रीड कर सकते हैं। राइट करना हो तो हम प्राइमरी में ही जाना पड़ेगा, हमें रैम में ही जाना पड़ेगा। फिर सेकेंडरी मेमोरी में आएँगे हम, तो सेकेंडरी मेमोरी में क्या है, तो एक्सटर्नल मेमोरीज है, जैसे कि हार्ड डिस्क है, पेन ड्राइव है, सीडी ड्राइव है, डीवीडी ड्राइव है, एसएसडी है, फ्लैश है। तो ये सभी के जो डिवाइसेस है वो क्या है, वो है सेकेंडरी मेमोरी। यह है मेमोरी यूनिट computer का। हमने क्या देखा, इनपुट यूनिट, फिर देखा हमने अर्थमेटिक लॉजिकल, फिर देखा कंट्रोल यूनिट और फिर मेमोरीज। फिर देखेंगे हम आउटपुट यूनिट computer का। आपने मॉनिटर देखा होगा, computer का जो बेसिक आउटपुट यूनिट है वो मॉनिटर है। आप कोई भी ऑपरेशन computer में करते हो तो आपको पहला उसका फ्लैश कहाँ दिखाई देता है, मॉनिटर पे। इसलिए computer का जो पहला आउटपुट यूनिट या बेसिक आउटपुट या फिर स्टैंडर्ड आउटपुट यूनिट क्या होगा, वो है मॉनिटर। उसके सिवा भी बहुत सारे आउटपुट यूनिट्स है, जैसे कि आप प्रिंटर से प्रिंट भी ले सकते हैं। कोई अगर स्पीकर जुड़ा हुआ है तो आप स्पीकर से भी सुन सकते हैं। तो स्पीकर है, मॉनिटर है, प्रिंटर है, जहाँ से भी हम आउटपुट ले सकते हैं उसको बोलेंगे आउटपुट यूनिट। तो ये है computer का बेसिक स्ट्रक्चर और computer का बेसिक ऑर्गेनाइजेशन आर्किटेक्चर्स। अभी हम क्या देखेंगे, अभी देखेंगे हम मेमोरी और मेमोरी के यूनिट्स क्या होते हैं। आप अभी इस ज़माने में आपके हाथ में जो मोबाइल है उसकी आप मेमोरी पूछते हो या मेमोरी बताते हो लोगों को कि ये तीन तीन बत्तीस का है या चार चौंसठ का है, तो ये क्या है, ये मेमोरी। तो क्या बता रहे हैं आप उनको, ये बता रहे हैं आपकी मेमोरी का यूनिट बता रहे हैं। जैसे कि हम टेम्परेचर का ऐसे क्या में पूछते हैं, क्या में पूछते हैं टेम्परेचर, जैसे कि हम जो धूप है वो क्या क्या में पूछते हैं, तो जो धूप है, टेम्परेचर है, जिसको हम फ़ारेनहाइट में मोजते हैं या फिर पारा में मोजते हैं, तो ये क्या है सब, ये है यूनिट्स। जैसे हम डिस्टेंस को क्या में मोजते हैं तो उसको हम किलोमीटर से मोजते हैं। जैसे हम हाइट को मीटर में, what is this, this is the unit of the measure, measure करने के यूनिट्स। वैसे ही यूनिट्स है मेमोरी के। क्या यूनिट्स है मेमोरी के, तो मेमोरी के जो यूनिट्स है वो सबसे पहला और सबसे छोटा यूनिट है बिट। बिट क्या होता है, बिट सिर्फ दो बाइनरी डिजिट से बना होता है, जिसमें आता है शून्य और एक, ज़ीरो एंड वंस।
यह है सबसे छोटा मेमोरी का unit, that is bit. Bit जैसे देखो ग्राम होता है, मिलीग्राम, जैसे सोना होता है, वो हम क्या मोचते हैं, सोना ग्राम में मोचते हैं, एक ग्राम दो ग्राम, फिर दस ग्राम हो गए तो तोला हो जाता है उसका, फिर दस तोले हो गए तो सौ ग्राम हो जाता है, फिर सौ ग्राम के दस हो जाता है हज़ार ग्राम, तो एक किलो हो जाता है। तो ये क्या है, पहले मिलीग्राम, फिर ग्राम, फिर तोला, फिर क्या हो गया, फिर हो गया किलोग्राम। फिर किलोग्राम को भी अगर जोड़ दिया तो वो हज़ार किलोग्राम जोड़ दिया, फिर वो क्विंटल में चला जाता है, क्विंटल में चला जाता है, और क्विंटल को भी हमने जोड़ दिया तो वो टनों में चला जाता है। तो ये क्या है, ये है मेजर्स, ये यूनिट है। कोई भी चीज़ का अगर वजन का यूनिट है ये, वैसे ही हमारे जो मेमोरी का यूनिट है। मेमोरी का सबसे छोटा यूनिट है बिट। बिट में क्या होता है, बिट में सिर्फ दो डिजिट होते हैं, जिसमें ज़ीरो होता है, एक होता है। अभी ये ज़ीरो और एक के जो आठ अगर बिट ले लेते हैं हम तो एक बाइट बन जाता है। समझो ज़ीरो एक के जो एक ग्रुप है, ये ज़ीरो और एक का एक बाइट बिट है, ये बिट के अगर आठ बिट हमने ले लिए, आठ बिट हमारी मेमोरी हो गई, तो क्या हो गया, वो एक बाइट हो गया। अभी और मैं एक बार समझाता हूँ आपको कि आपके पास में एक बिट है, एक बिट मतलब क्या है, आपके पास में दो ही सिर्फ यूनिट है, एक तो ज़ीरो और वन। फिर ये ज़ीरो वन का एक ग्रुप है आपके पास में जिसको हम बिट बोलेंगे। ऐसे आठ बिट हमने ले लिए तो एक बाइट बन जाएगा, एक बाइट बन जाएगा। और एक हज़ार चौबीस अगर बाइट हमने ले लिए तो एक के बी यानी एक किलो बाइट बन जाएगा। और फिर एक हज़ार चौबीस अगर हमने किलो बाइट ले लिए तो एक मेगाबाइट बन जाएगा। एक हज़ार चौबीस हमने मेगाबाइट ले लिए तो एक गीगाबाइट, वन जी बी। और एक हज़ार चौबीस जी बी हमने ले लिए तो वन टी बी, ये बहुत बड़ा होता है। और एक हज़ार चौबीस टी बी ले लिए, टेराबाइट ले लिए तो एक पी बी पेटाबाइट बन जाएगा। और फिर एक हज़ार चौबीस अगर पेटाबाइट्स हमने ले लिए तो एक एक्साबाइट जो ई बी है, जो इतना ज़्यादा हो गया कि पूरी दुनिया की इंफॉर्मेशन उसमें हम स्टोर कर सकते हैं, पूरी दुनिया की। देखो सबसे छोटा यूनिट क्या था, बिट था, जो जीरो और वन था। ऐसे आठ बिट का एक बाइट हो गया, ऐसे एक हज़ार चौबीस बाइट का एक किलो बाइट हो गया, ऐसे एक हज़ार चौबीस किलो बाइट का एक मेगाबाइट हो गया, एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट का एक गीगाबाइट हो गया, एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट का एक टेराबाइट हो गया, एक हज़ार चौबीस टेराबाइट का एक पेटाबाइट हो गया, एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट का एक एक्साबाइट हो गया। एक्साबाइट इतना बड़ा होता है कि पूरी दुनिया का डेटा उसमें स्टोर होता है। आपको मालूम होगा कि एमबी से ही हमारा जो मेमोरी है वो शुरू हो जाता है। आपके पास में अभी जीबी में, चलो जीबी में हम जब, हमको जब कंप्यूटर समझ में लगा, समझने लगा था तो हमारी कंप्यूटर के लिमिट रहती थी एटी जीबी और उसकी मेमोरी रहती थी पाँच सौ बारह एम बी, जो जो आधी जीबी होती है, पाँच सौ बारह एम बी बोले तो आधी जीबी, एक हज़ार चौबीस एम बी बोले तो एक जीबी। तो आज ही आधी जीबी पे हमारा कंप्यूटर चलता था, पाँच सौ बारह एम बी पे चलता था। आज आज आपके मोबाइल में करीब करीब चार जीबी की मेमोरी है, जो प्राइमरी मेमोरी है आपकी, वो चार जीबी की है। तो ये हो गया मेमोरी का यूनिट। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के कुछ कंसेप्ट देखेंगे। आपको आज के यूनिट का कोई भी अगर डाउट है तो जो वीडियो लेक्चर अरेंज करेंगे अपन, उसमें आप मुझे पूछ सकते हैं। Thanks a lot, thank you so much.